Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ Natural hair dye की वीडियो शेयर करूंगी। आज की वीडियो में मैं रिव्यू प्लस Demo दोनों आपके साथ शेयर कर रही हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइज़, इस हेयर डाई को बनाने के लिए मैंने इन सभी चीज़ों का यूज़ किया जो बिल्कुल Natural है। Kalonji का मैंने यूज़ किया, आप देख सकते हैं दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर Kalonji के यूज़ किए हैं। Methi dana मैंने यूज़ किया है। ये चीज़ें आप इज़िली पंसारी की शॉप से बाई कर सकते हैं। Coffee का मैंने यूज़ किया, आप चाहे तो पाउच वाली Coffee का यूज़ भी कर सकते हैं। एलोवेरा जेल का भी मैंने यूज़ किया, आप फ्रेश एलोवेरा का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने हीना कलर का यूज़ किया है, ये भी बिल्कुल Natural है। इसे भी मैंने पंसारी की शॉप से ही, अ, बाय किया, पैकेट वाली मेहंदी का मैंने यूज़ नहीं किया। तो Kalonji और Methi dana दोनों को मैंने पहले अच्छी तरह से पीस लिया है। इस तरह से आपको इसे पीस लेना है। अब एक लोहे की कढ़ाई मैंने गैस पर रख दी है। आपके घर, आपके घर में जो कढ़ाई है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप लोहे के बर्तन का यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। एक बड़ा गिलास पानी का आपको कढ़ाई में डालना है। इसे गर्म होने के लिए, अ, थोड़ी देर रख लीजिए। इसके बाद ना जो हमने Kalonji और Methi dana दोनों चीज़ें, अ, पीसी हैं, इन दोनों चीज़ों को हमने पानी में डाल देना है। कम से कम पाँच चम्मच, अ, मेरे बन गए थे Methi dana और Kalonji पीसने से। और ये सारी, अ, दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से आपको कढ़ाई में डाल देना है। अच्छी तरह से बॉयल आने देना है, कम गैस में बॉयल आने दें। आज के, आज जो हमने हेयर डाई बनानी है ना, उसमें हमने इसी पानी का यूज़ करना है। अच्छी तरह से इसे बॉयल होने दें ताकि इन दोनों चीज़ों का असर पानी में अच्छी तरह से आ जाए। कम से कम तीन से चार मिनट के लिए आपको इसे बॉयल होने देना है। पानी की क्वांटिटी जब थोड़ी सी कम हो जाए तब आपको इसे बंद कर देना है। Kalonji और Methi dana दोनों को हमने अच्छी तरह से पीस लिया और उसके बाद हमने इसे बॉईल भी कर लिया। दोनों चीज़ों का अच्छी तरह से असर इस पानी में आ चुका है। कम से कम तीन या चार मिनट के लिए आपको इसे, अ, बॉईल होने देना है। उसके बाद आपको गैस बंद कर देनी है और आधे घंटे के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे में इसका दोनों चीज़ों का पूरा असर पानी में आ जाएगा। आज हमने जो हेयर डाई बनानी है वो इसी पानी के साथ बनानी है। ये बिल्कुल Natural hair dye है, किसी भी तरह के Camical या किसी भी तरह की, अ, मार्केट से हमने ऐसी चीज़ का यूज़ नहीं किया जो आपके बालों को ख़राब करेगी। तो देखिए बिल्कुल पानी ठंडा हो चुका है। अब हमने इसे स्टेन कर लेना है, इसे छान लेना है।
इसी पानी से अब हमें हेयर डाई बनानी है। Kalonji और Methi dana दोनों ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। अगर आप मेहंदी बार बार मेहंदी का यूज़ करते हैं तो उस टाइम तो आपको बड़ा अच्छा कलर मिल जाएगा, बट कुछ टाइम बाद आपके बाल फिर से सफ़ेद होने लग जाएंगे। सिर्फ टेम्परेरी आपको वो रिज़ल्ट देती है, बट अगर आप इस तरह से हेयर डाई का यूज़ करेंगे ना, आपको एक तो Natural Color मिलेगा, ऊपर से आपको लंबे समय तक आपके बाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। तो देखिए हमने इसे भिगो कर रखना है इस हेयर डाई को। इसके लिए भी मैंने लोहे की कढ़ाई का यूज़ किया है। अब इसमें मैंने हीना पाउडर डाला है। जितनी आपको नीड है उतनी आप यूज़ कीजिए अपने हेयर के लेंथ के अकॉर्डिंग। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच एलोवेरा का यूज़ किया है। ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आपको देंगी। मैंने कोई भी ऐसी चीज़ मैंने हेयर डाई में नहीं यूज़ की जो हमारे बालों को नुकसान करेंगी। तो अब मैं इसमें Coffee ऐड कर रही हूँ। बिल्कुल Natural आपको कलर मिलेगा। आज की वीडियो में मैं आपके साथ Demo भी शेयर करूँगी। मैंने काफ़ी लोगों की वीडियोस देखी हैं, हर कोई सिर्फ ये हेयर डाई बनाकर दिखाता है, लगाकर कोई भी नहीं दिखाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ प्रॉपर Demo भी शेयर करूँगी। तो देखिए ये सारी चीज़ें मैंने इसमें मिक्स कर ली हैं। अब इसमें इसे हमें इसी पानी से भिगोना है। Kalonji और Methi दाने वाले पानी के साथ हमें इसे भिगोना है। बिल्कुल Natural आपके बालों में कलर आएगा। कोई भी artificial black colour, orange colour या रेड कलर आपके बालों में नहीं आएगा। बिल्कुल Natural Natural शेड आपके बालों में आएगा। कोई भी आप ये नहीं कह सकेगा कि आप मेहंदी का यूज़ करते हैं या फिर अपने बालों को कलर करते हैं या फिर आपने किसी डाई का यूज़ किया है। तो देखिए इस पानी को इसमें डालते जाना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। किसी भी तरह के लम्स इसमें नहीं रहने चाहिए। मैंने इस हेयर डाई को एक रात के लिए ऐसे ही छोड़ दिया। आप भी चाहें तो इसे ओवरनाइट रख सकते हैं या फिर तीन से चार घंटों के लिए रख सकते हैं। मैंने इसे थोड़ा सा पतला बनाया है क्योंकि ओवरनाइट रखने के बाद अगले दिन इसकी इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो वैसे ही काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। इसमें अलग से आपको पानी नहीं ऐड करना है। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया, किसी भी तरह के लम्स अब इसमें नहीं है। अब आपको इसे ढक कर रख देना है। ओवरनाइट भी आप रख सकते हैं और तीन से चार घंटों के लिए भी रख सकते हैं। मैंने इसे ओवरनाइट ऐसे ही छोड़ दिया है।
तो अगले दिन आप इसका कलर देखें। देखिए गाइस, अब ये अगले दिन की वीडियो है, आप इसका कलर देख सकते हैं कितना सुंदर साइडों पर ब्लैक कलर आ गया है, साइड्स पर ब्लैक कलर आ गया है। अब हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। लोहे की कढ़ाई का यूज़ करने का यही फ़ायदा है कि आपको बिल्कुल Natural Color मिलेगा, कोई भी Camical का इसमें यूज़ नहीं हुआ है। अगर आप रेगुलर इस हेयर डाई का यूज़ करेंगे तो आपके सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया है कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ डेमो भी शेयर कर रही हूँ। सबसे ज़्यादा सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम हमें फ्रंट के हेयर्स पर ही होती है। तो देखिए, इस तरह से ना सेक्शन बाय सेक्शन आपको इस हेयर डाई का, हेयर डाई को लगाना है। बहुत ही अच्छा वाला रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा, बिल्कुल Natural शेड आपके बालों में आएगा। जो हम हेयर कलर यूज़ करते हैं या फिर मेहंदी का यूज़ करते हैं ना, उससे या तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा रेड हो जाते हैं या फिर ऑरेंज शेड में आ जाते हैं या फिर बिल्कुल ब्लैक हो जाते हैं, बिल्कुल आर्टिफिशियल वो कलर लगता है। तो देखिए, इस तरह से आपको इस हेयर डाई को लगाना है और इसे नेचुरली हेयर डाई होने देना है। उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे, बिल्कुल Natural Color आपके बालों में आएगा। अगर आपको सफ़ेद बालों की समस्या है तो आप इस हेयर डाई का यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। आप अपने हेयर के लेंथ के अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं, ज़्यादा ज़्यादा हेयर डाई भी बना सकते हैं। हीना पाउडर आप थोड़ा ज़्यादा डाल लीजिए। तो देखिए, इस तरह से मैंने सारे बालों पर इस हेयर डाई को लगा दिया है। तीन से चार घंटे मैंने इसे इसी तरह से इसे सूखने देना है। उसके बाद आप हेयर वॉश कर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छे वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए गाइज़, मिलूंगी मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में।